इनसान बचनों पे पक्का रहे अपनी खुदी को मिटा डालो क्योंकि यहाँ खुदी है वहाँ खुदा नहीं और यहाँ खुदा है वहाँ खुदी नहीं इगो नहीं होनी चाहिए, अंकार नहीं होना चाहिए जब इनसान माली को तुछ समझने लगता है तो वह तुछ से भी तुछ होता चला जाता है जब आदमी भगवान को जूट बोलता है उससे ठगी बेमानी करने शुरू कर देता है तो अपनी बेड़ी में बटे पाने शुरू कर देता है और जिस बेड़ी जिस नाव पे लगातार बजन बढ़ता जाए वो जुरू डूबती है मजधार में डूबती है यहां से निकल ना पाए इसलिए कभी किसी का हक मारके ना खाओ बेमानी ना करो ठगी बेमानी ब्रस्टाचार से बचो हाड़ वर करके खाओ मेहनत हक हलाल दसानवादी किर्थ कमाई करके खाओ मेहनत की कमाई थोड़ी आएगी लेकिन वो थोड़ी कमाई बेहद शानती परमानन्द को लेके आएगी पाप जुल्म ठगी बेमानी से ज़्यादा आएगी और वो ज़्यादा परेशानिया लेके आएगी गर में कले कलेश आपसी प्यार खत्म हो जाएगा आपस में बनती नहीं जगड़े नफरतें फैल जाती है बेचैनी का आलम हो जाता है इसलिए एक सभी धर्मों में ये शिक्षा है कि मेहनत की करके खाओ तो माली के गुन गाओ आप दोनों जहां की खुशियों के हकदार बंदे चरे जाओगे झालम हो जाओगे